Hello everyone, welcome to my channel Alpha Knowledge Box. इस वीडियो में मैं कक्षा 6 हिंदी के एक annual exam question paper यानी वार्षिक परीक्षा के पेपर को डिस्कस करने वाली हूँ, जो कि NCERT बुक पर बेस्ड है और CBSE और MP बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए है। प्रश्न पत्र 80 नंबर का है और लेंदी है, इसलिए इसे दो पार्ट में डिस्कस करेंगे। पार्ट वन में प्रश्न एक से प्रश्न छः तक डिस्कस करेंगे और पार्ट टू में प्रश्न सात से प्रश्न बारह तक डिस्कस करेंगे। पेपर को स्टार्ट करने से पहले मेरा ये सजेशन है कि आपको जो भी सिलेबस दिया गया है उनके चैप्टर्स को अच्छी तरह से रीड करिएगा। इस पेपर से आपको अपने एनुअल एग्ज़ाम के पेपर का पैटर्न पता चलेगा और बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वार्षिक परीक्षा कक्षा छः हिंदी, समय तीन घंटे पूर्णांक अस्सी। ये समय और पूर्णांक आपके स्कूल के अकॉर्डिंग चेंज हो सकता है। निर्देश नंबर वन, इस प्रश्न पत्र के चार खंड हैं, का, खा, गा और घा। सेकंड, चारों खंडों के प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है। और थर्ड है, यथासंभव प्रत्येक खंड के उत्तर क्रमशः दीजिए। इसी तरह के कुछ निर्देश आपके पेपर में होंगे। पेपर को स्टार्ट करने से पहले इन निर्देशों को अवश्य पढ़िएगा और सभी प्रश्नों के उत्तर उसी क्रम में दीजिएगा जिस क्रम में प्रश्न क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं। खंड का, खंड का में सबसे पहले आपसे अपठित गद्यांश पूछा जा सकता है। अपठित का मतलब होता है जिसे अभी तक आपने नहीं पढ़ा है, और गद्यांश का अर्थ है किसी गद्य का छोटा सा अंश या भाग। गद्य का मतलब है कहानी, नाटक या फिर उपन्यास। प्रश्न वन, निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मनुष्य सामाजिक प्राणी है क्योंकि समाज के बिना उसका जीवन अधूरा है। समाज में रहते हुए उसे अपने सुख दुख को कहने सुनने तथा विचारों का आदान प्रदान करने एवं कार्यों में सहयोग लेने के लिए दूसरों की आवश्यकता पड़ती है, जिससे वह दिल खोलकर अपनी सब बातें कर सके। ऐसा व्यक्ति ही मित्र कहलाता है। मित्र का चुनाव सोच समझकर करना चाहिए। कुछ लोग किसी की बाहरी चमक दमक, बोलचाल तथा आर्थिक स्थिति को देखकर उससे मित्रता कर लेते हैं। इस प्रकार की मित्रता अधिक दिनों तक नहीं चलती। सच्चे मित्र का चयन करने के लिए उसके व्यवहार, आचरण तथा चरित्र पर ध्यान देना आवश्यक होता है। सच्चा मित्र विश्वास पात्र, दूसरों की भावनाओं को समझने वाला, विनम्र, सदाचारी तथा चरित्रवान होता है। इसी तरह का कोई अपठित गद्यांश देकर के उससे संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर पहला प्रश्न है, मनुष्य को सामाजिक प्राणी क्यों कहा गया है? चलिए इसे गद्यांश में देखते हैं। मनुष्य सामाजिक प्राणी है क्योंकि समाज के बिना उसका जीवन अधूरा है। समाज में रहते हुए उसे अपने सुख दुख को कहने सुनने तथा विचारों का आदान प्रदान करने एवं कार्यों में सहयोग लेने के लिए दूसरों की आवश्यकता पड़ती है। यहाँ पर कई सारी लाइन है, आपको इसका आंसर छोटा सा देना है क्योंकि यहाँ पर एक मार्क्स का ये क्वेश्चन है। प्रश्नों के उत्तर देते समय ये ध्यान रखना है कि उन प्रश्नों का उत्तर आप अपने शब्दों में दीजिए। इस प्रश्न का उत्तर है, समाज के बिना मनुष्य का जीवन अधूरा है, उसे दूसरों के सहयोग की भी आवश्यकता होती है, इसलिए उसे सामाजिक प्राणी कहा गया है। दूसरा प्रश्न है, व्यक्ति को मित्र की आवश्यकता क्यों पड़ती है? गद्यांश में देखिए, अपने सुख दुख को कहने सुनने तथा विचारों का आदान प्रदान एवं कार्यों में सहयोग लेने के लिए दूसरों की आवश्यकता पड़ती है, जिससे वह दिल खोलकर अपनी सब बातें कर सके, ऐसा व्यक्ति ही मित्र कहलाता है। इसे छोटा करके अपने शब्दों में लिखिएगा। उत्तर है, अपने सुख दुख को कहने सुनने तथा विचारों का आदान प्रदान करने एवं कार्यों में सहयोग के लिए व्यक्ति को मित्र की आवश्यकता पड़ती है। अगला प्रश्न है, किस प्रकार की मित्रता अधिक दिनों तक नहीं चलती है? गद्यांश में देखिए, कुछ लोग किसी की बाहरी चमक दमक, बोलचाल तथा आर्थिक स्थिति को देखकर उससे मित्रता कर लेते हैं। इस प्रकार की मित्रता अधिक दिनों तक नहीं चलती। अपने शब्दों में लिखिएगा। उत्तर है, किसी की बाहरी चमक दमक, बोलचाल तथा आर्थिक स्थिति को देखकर की गई मित्रता अधिक दिनों तक नहीं चलती है। प्रश्न खा, सच्चे मित्र में कौन-कौन से गुण होने चाहिए? गद्यांश में देखिए, सच्चे मित्र का चयन करने के लिए उसके व्यवहार, आचरण तथा चरित्र का ध्यान देना आवश्यक होता है। सच्चा मित्र विश्वास पात्र, दूसरों की भावनाओं को समझने वाला, विनम्र, सदाचारी तथा चरित्रवान होता है। उत्तर को बहुत बड़ा नहीं लिखेगा, छोटा करके लिखेगा अपने शब्दों में। उत्तर है, सच्चा मित्र विश्वास पात्र, दूसरों की भावनाओं को समझने वाला, विनम्र, सदाचारी तथा चरित्रवान होना चाहिए। गद्यांश का अंतिम प्रश्न है, उपयुक्त गद्यांश को उचित शीर्षक दीजिए। उपर्युक्त गद्यांश में मित्र के बारे में वर्णन किया गया है, इसलिए इसका शीर्षक हो जाएगा सच्चा मित्र। यहाँ पे मित्र से संबंधित आप कोई भी वर्ड लिख सकते हैं। शीर्षक लिखते समय इस बात का ध्यान रखेंगे कि शीर्षक हमेशा एक शब्द से अधिक और चार शब्दों तक ही होना चाहिए। प्रश्न दो, निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर उसके नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊंचे बन जाओ, सागर कहता लहराकर मन में गहराई लाओ, समझ रहे हो क्या कहती है उठ उठ गिर गिर तरल तरंग, भर लो भर लो अपने मन में मीठी मीठी मृदुल उमंग, पृथ्वी कहती धैर्य न छोड़ो कितना ही सर पर हो भार, नभ कहता है फैलो इतना ढक लो तुम सारा संसार। इस तरह से कोई एक कविता आपको दी जाएगी, यानी पद्यांश दिया जाएगा और उससे संबंधित पांच क्वेश्चन दिए जाएंगे। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, कौन कहता है फैलो इतना ढक लो तुम सारा संसार। नीचे की लाइन देखिए, नभ कहता है फैलो इतना ढक लो तुम सारा संसार। यहाँ पर उत्तर में आप नभ कहता है फैलो इतना ढक लो तुम सारा संसार ऐसा भी लिख सकते हैं, या फिर आप लिखेंगे फैलो इतना ढक लो तुम सारा संसार, ये बात नभ कहता है।
दूसरा प्रश्न है, पर्वत क्या कहता है? पहली लाइन देखिए, पर्वत कहता शीश उठाकर तुम भी ऊंचे बन जाओ। पद्यांश या फिर कविता में जो लाइन लिखी हुई है उसको इसी तरह से ना लिखकर आप उसे अपने शब्दों में लिखने की कोशिश करिएगा। यहाँ पर नभ ऊंचा उठने की बात कह रहा है, इसलिए इसका उत्तर आप लिखेंगे पर्वत ऊंचे बन जाने को कहता है। अगला प्रश्न है, गिरी, पहाड़, अचल किस शब्द का पर्यायवाची शब्द है? यहाँ पर सभी एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, एक शब्द आपको और पर्यायवाची लिखना है। उत्तर में आप लिखेंगे उपर्युक्त सभी पर्वत शब्द के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से किन शब्द का अर्थ कोमल है? तो इसका उत्तर हो जाएगा मृदुल, क्योंकि मृदुल का अर्थ होता है कोमल। पर्वत, सागर, पृथ्वी और नभ हमें क्या देते हैं? कविता में अगर आप देखें तो सभी कुछ ना कुछ सीख देने की बात कर रहे हैं, इसलिए उत्तर हो जाएगा पर्वत, सागर, पृथ्वी और नभ हमें जीवन में सीख देते हैं। खंड खा, यहाँ पर आपसे व्याकरण से प्रश्न पूछे गए हैं। प्रश्न तीन, इसका पहला प्रश्न है, निम्नलिखित क्रियाओं से भाववाचक संज्ञा बनाइए। ये क्रियाएं किसी क्रिया के भाव को प्रकट करती हैं। यहाँ पर दो शब्द हैं, पहला है थकना और दूसरा है पिसना। थकना की भाववाचक संज्ञा हो जाएगी थकावट और पिसना की भाववाचक संज्ञा हो जाएगी पिसाई। प्रश्न तीसरे का अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखिए। पक्षी, घर, इच्छा और घमंड। पक्षी का पर्यायवाची हो जाएगा खग, पखेरु और विहग। घर का पर्यायवाची हो जाएगा निकेतन, गृह, आलय और भवन। इच्छा का पर्यायवाची हो जाएगा चाह, कामना और अभिलाषा। इसी तरह से घमंड का पर्यायवाची हो जाएगा अहंकार, दर्प और अभिमान। प्रश्न तीन में एक और प्रश्न है, निम्नलिखित अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध कीजिए। का बच्चे को काटकर सेब खिलाओ, यहाँ पर ऐसा लग रहा है जैसे बच्चे को काटने की बात की जा रही है। और खा है सारे देश भर में बात फैल गई। भर हम आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं, इसलिए ये भी अशुद्ध है। पहले वाक्य बच्चे को काटकर सेब खिलाओ, इसे शुद्ध करके आप लिखेंगे बच्चे को सेब काट कर खिलाओ। दूसरा वाक्य था सारे देश भर में बात फैल गई, यहाँ से आपको भर को हटा देना है। उत्तर हो जाएगा सारे देश में बात फैल गई। प्रश्न चार, निम्नलिखित शब्दों में प्रत्यय पहचानिए। प्रत्यय ऐसे शब्द होते हैं जो किसी शब्द के अंत में जुड़ करके उसके अर्थ को बदल देते हैं। जैसे यहाँ पर कथा और कार से मिलकर के ये शब्द बना हुआ है, यानी कथा के साथ जब कार जुड़ गया तो इसका मतलब हो गया कथाकार, यानी कहानी को लिखने वाला। इसी तरह से जलन शब्द जल प्लस अन से मिलकर के बना हुआ है, इसलिए कथाकार का प्रत्यय हो जाएगा कार और जलन का प्रत्यय हो जाएगा अन। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित वाक्यों में से संबंधवाचक सर्वनाम शब्द को रेखांकित कीजिए। संबंधवाचक सर्वनाम ऐसे शब्द होते हैं जो एक वाक्य का दूसरे वाक्य से संबंध बताते हैं।
जैसे पहला वाक्य है, मेरी वह घड़ी खो गई, मुझे जन्मदिन पर मिली थी। यहाँ पर इस वाक्य का इससे कोई संबंध पता नहीं चल रहा है। इसी तरह से खा देखिए, यह वही फिल्म है तुम देखना चाहते थे, यहाँ पर भी दोनों का संबंध पता नहीं चल रहा है। और गा करेगा भरेगा, यहाँ पर भी संबंध पता नहीं चल रहा है। अगर पहले वाक्य में जो, दूसरे वाक्य में जिसे और तीसरे वाक्य में जो सो जोड़ दिया जाए तो इन वाक्यों का आपस में संबंध समझ में आ रहा है। अब इन वाक्यों को देखिए, मेरी वह घड़ी खो गई थी जो मुझे जन्मदिन पर मिली थी, यानी जो लगा देने से इस वाक्य का इस वाक्य से संबंध पता चल रहा है, इसलिए जो संबंधवाचक सर्वनाम है। इसी तरह से इस वाक्य में जिसे लगा देने से इस वाक्य का संबंध इस वाक्य से पता चल रहा है, इसलिए जिसे संबंधवाचक सर्वनाम है। इसी तरह से जो करेगा सो भरेगा में जो और सो दोनों संबंधवाचक सर्वनाम है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। पहला है बसंत, दूसरा विरोध और तीसरा आरंभ। बसंत का विलोम शब्द है पतझड़, विरोध का विलोम शब्द समर्थन और आरंभ का विलोम शब्द है अंत। अगला प्रश्न है, संधि विच्छेद कीजिए। पहला शब्द है पुरस्कार, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो पुरः लिखेंगे, प्लस का साइन लगाएंगे और उसके बाद कार लिखेंगे। ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर सा के लिए आहा की मात्रा लगी हुई है। इसी तरह से देहांत का संधि विच्छेद हो जाएगा देह प्लस और अंत। प्रश्न आठ, निम्नलिखित रेखांकित विशेषण शब्दों के भेद बताइए। यहाँ पे आपको ये बताना है कि नीचे दिए गए वाक्यों में कौन सा विशेषण है। हिंदी में मुख्य रूप से पांच तरह के विशेषण होते हैं। पहला गुणवाचक विशेषण, दूसरा परिमाणवाचक विशेषण, तीसरा संख्यावाचक विशेषण, चौथा सर्वनासिक विशेषण और पांचवा व्यक्तिवाचक विशेषण। यहाँ पर आपको ये बताना है कि इन दोनों वाक्यों में कौन सा विशेषण है। का इस साल अधिक वर्षा हुई, यहाँ पर अधिक शब्द वर्षा का परिमाण बता रहा है। दूसरा वाक्य है यह पुस्तक मेरी है। इस तरह से इन दोनों वाक्यों के उत्तर हो जाएंगे। इस साल अधिक वर्षा हुई यानी ये परिमाणवाचक विशेषण है। खा है ये पुस्तक मेरी है, यहाँ पर सर्वनामिक विशेषण हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों में उपसर्ग जोड़कर नए शब्द बताइए। उपसर्ग ऐसे वर्ण या वर्णों के समूह होते हैं जो दूसरे वर्णों के साथ जुड़ करके एक नया शब्द बनाते हैं। जैसे दान है, इसके आगे जुड़ेगा आ प्लस दान। इसी तरह से खा में राग में राग से पहले अनु जुड़ेगा। का में आ वर्ण जोड़ने पर नया शब्द जो बनेगा वो होगा आदान, यानी यहाँ पर उपसर्ग है आ। इसी तरह से राग में अनु जोड़ने पर अनुराग बनेगा और यहाँ पर उपसर्ग है अनु। अगला प्रश्न है, किन्हीं तीन मुहावरों के अर्थ लिखिए। का आकाश पाताल एक करना, खा कलई खुलना, गा खरी खोटी सुनाना और घा पहाड़ टूटना। आकाश पाताल एक करने का अर्थ है बहुत अधिक परिश्रम करना, कलई खुलने का अर्थ है भेद खुलना, खरी खोटी सुनाने का अर्थ है भला बुरा कहना और पहाड़ टूटने का अर्थ है बहुत भारी कष्ट आ जाना।
खंड गा, प्रश्न चार, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें पहला प्रश्न है, लेखक ने प्राकृत के अक्षर किसे कहा है? और दूसरा प्रश्न है, लाखों करोड़ों वर्ष पहले हमारी धरती कैसी थी? ये दोनों प्रश्न संसार पुस्तक है, पाठ बारह से लिए गए हैं, जिसके लेखक हैं जवाहरलाल नेहरू। चलिए इसके उत्तर को देख लेते हैं। पहले प्रश्न का उत्तर है, लेखक ने चट्टानों के टुकड़ों, नदियों, पहाड़ों, वृक्षों, जानवरों की हड्डियों आदि को प्राकृत का अक्षर कहा है। और दूसरा उत्तर है, लाखों करोड़ों वर्ष पहले हमारी धरती बहुत गर्म थी और उस पर कोई जानदार चीज़ नहीं रह सकती थी। इसी कारण उस समय धरती पर मनुष्यों का अस्तित्व नहीं था। धीरे धीरे उसमें परिवर्तन होते गए और धरती में जानवरों और पौधों का जन्म हुआ। प्रश्न पाँच, किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखो। यहाँ पर कई सारे प्रश्न दिए हुए हैं, इसमें से किसी तीन प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। पहला प्रश्न है, कुछ खास तो नहीं, हेलन की मित्र ने यह जवाब किस मौके पर दिया और यह सुनकर हेलेन को आश्चर्य क्यों हुआ? ये प्रश्न जो देखकर भी नहीं देखते पाठ ग्यारह से लिया गया है, जिसकी लेखिका है हेलेन केलर। इस प्रश्न का उत्तर है, एक बार हेलेन केलर की प्रिय मित्र जंगल में घूमने गई। जब वह वापस लौटी तो हेलेन केलर ने उससे जंगल के बारे में जानना चाहा। तब उसकी मित्र ने जवाब दिया कि कुछ खास नहीं। ये सुनकर हेलेन केलर को बड़ा आश्चर्य हुआ कि लोग कैसे आंखें होकर भी नहीं देखते हैं, क्योंकि वे तो आंखें न होने के बावजूद भी प्रकृति की बहुत सारी चीज़ों को केवल स्पर्श से पहचान लेती है। प्रश्न दो, क्या लोकगीत और नृत्य सिर्फ गांवों या कबीलों में ही पाए जाते हैं? शहरों के कौन से लोकगीत हो सकते हैं? इस पर विचार कर लिखो। इस प्रश्न का उत्तर है, लोकगीत और लोक नृत्य गांवों या कबीलों में ही प्रसिद्ध हैं, क्योंकि शहरी जीवन अति व्यस्त होता है। शहर में जगह की भी कमी पाई जाती है, परंतु कुछ अवसरों पर जैसे विवाह, त्यौहार, धार्मिक अनुष्ठान आदि पर यहाँ पर भी लोग अपने अपने गांवों से लोक कलाकार और लोक नर्तक को बुलाते हैं। प्रश्न तीन, आश्रम में गांधी जी कई ऐसे काम भी करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते हैं। पाठ से तीन अलग-अलग प्रसंग अपने शब्दों में लिखो जो इस बात का प्रमाण है। ये प्रश्न नौकर पाठ पंद्रह से लिया गया है, जिसके लेखक हैं अनु बंदोपाध्याय। इस प्रश्न का उत्तर है, नंबर वन, गांधी जी आश्रम में चक्की में आटा स्वयं पीसा करते थे। दूसरा, आश्रम में वे सब्जियां छीलने का कार्य करते थे। तीसरा, आश्रम के नियमानुसार सभी को मिल बांटकर बर्तन साफ करने पड़ते थे। एक बार उन्होंने बड़े बर्तनों की सफाई का काम अपने हाथ में ले लिया। प्रश्न चार, लेखक ने राजप्पा के टिकट इकट्ठा करने की तुलना मधुमक्खी से क्यों की? इस प्रश्न का उत्तर है, लेखक ने राजप्पा के टिकट इकट्ठा करने की तुलना मधुमक्खी से की है, क्योंकि मधुमक्खी विभिन्न फूलों से रस इकट्ठा करती है। उसी प्रकार राजप्पा ने भी विभिन्न स्थानों और व्यक्तियों से टिकट इकट्ठा कर अपना एल्बम तैयार किया था।
प्रश्न छः, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, कविता में स्वाधीनता संग्राम के किस दौर की बात है? कविता से उस समय के माहौल के बारे में क्या पता चलता है? ये प्रश्न झांसी की रानी कविता से लिया गया है, जिसकी रचयिता हैं सुभद्रा कुमारी चौहान। इस प्रश्न का उत्तर है, कविता में स्वतंत्रता संग्राम के प्रथम दौर की बात है। कविता से उस समय के माहौल के बारे में ये पता चलता है कि अंग्रेज़ों ने धीरे धीरे अपना साम्राज्य हमारे देश में फैला लिया था। उस समय भी हमारे देश में स्वतंत्र होने की भावना के बीज फूटे ज़रूर थे, परंतु संगठन का अभाव, राजाओं की स्वार्थ प्रवृत्ति, आपसी फूट आदि के कारण हमारा आंदोलन सफल ना हो पाया। ऐसे विषम वातावरण में भी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और कुछ अन्य वीरों ने स्वतंत्रता की चिंगारी को सुलगाने का अभूतपूर्ण प्रयास किया। दूसरा प्रश्न है, कविता में किसके आंचल की छाया में छिपे रहने की बात कही गई है और क्यों? ये प्रश्न मैं सबसे छोटी हूँ कविता से लिया गया है, जिसे लिखा है सुमित्रा नंदन पंत ने। इसका उत्तर है, इस कविता में माँ के आंचल में छिपे रहने की बात कही गई है, क्योंकि माँ अपने बच्चों से सबसे अधिक प्यार करती है और उसके इस प्यार के आंचल में बच्चा हमेशा अपने को निर्भय और सुरक्षित समझता है। अगला अगला प्रश्न है, राम बैठकर देर तक कांटे क्यों निकालते रहे? इसका उत्तर है, राम से अपनी पत्नी की व्याकुलता देखी नहीं जा रही थी। सीता का प्यास के मारे बुरा हाल था और लक्ष्मण पानी की तलाश में गए हुए थे। अतः जब तक लक्ष्मण लौट कर आते, तब तक वे सीता की व्याकुलता और कष्ट को कम करना चाहते थे, इसलिए राम बैठकर देर तक कांटे निकालते रहे। प्रश्न चार, धर धीर दय का आशय क्या है? इस प्रश्न का उत्तर है, प्रस्तुत पंक्ति का आशय धैर्य धारण करने से है। सीता वन मार्ग पर अग्रसर होते हुए राम का साथ देते हुए, तकलीफों को सहते हुए मन ही मन स्वयं को धीरज बंधाकर बड़े ही धैर्य के साथ वन मार्ग पर चल रही थी। This is the end of part one video. Part two video में प्रश्न सात से प्रश्न बारह तक डिस्कस करेंगे। Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।